Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ, जैसा कि आप देख भी रहे हो। ये देखिए बहुत ही प्रिटी सा डिज़ाइन है और आप इसको देखिए बच्चों की sweater या अपनी sweater या किसी भी प्रोजेक्ट पर बना सकते हो, जो भी आप इससे बनाना चाहते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन है। right side से देखिए इस तरह से डिज़ाइन दिखता है और रॉन्ग साइड से देखिए आपका डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखता है। सो, चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं एट के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको टू इसमें एक्स्ट्रा फंदे रखने होंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए थर्टी फोर स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं। अब आठ से गुणा करके बत्तीस प्लस उसमें दो करके चौंतीस फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। तो मैं इसी के ऊपर आपको डिजाइन बना करके बताऊंगी। जैसे देखिए मैंने यहाँ से स्टार्ट किया था, वैसे ही हम ऊपर से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो ये हमारी रो वन है, right side से सीधी तरफ से पहली रो ध्यान से देखिएगा। इस रो को पूरा हम सीधा बना करके कंप्लीट करेंगे। पहली रो सीधी तरफ से पूरा सीधा बना करके कंप्लीट करेंगे। अब रो टू पर आ जाइए रॉन्ग साइड से, दूसरी रो उल्टी तरफ से। तो इस रो को पूरा हम उल्टा बना करके कंप्लीट करेंगे। सिंपल जैसे हम सारे फंदे उल्टे बनाते हैं उसी तरह से हम इनको भी उल्टा बना करके कंप्लीट करेंगे। अब आ जाइए रो थ्री पर, right side से थर्ड रो सीधी तरफ से। तो इसको फिर से हम सीधा बना करके कंप्लीट करेंगे। सारे फंदे हम यहाँ पर knit करेंगे। अब आ जाइए रो फोर पर, रॉन्ग साइड से फोर्थ रो उल्टी तरफ से। तो इसको ध्यान से देखिएगा। इसमें देखिए पहला फंदा उल्टा उतारा। अब देखिए अब ये एज स्टिच है, इसको हमने उल्टा उतार लिया। अब आगे वाले जो फंदा है उसको हमने दो बार धागा घुमाना है, फिर इसको उल्टा बना लेना है। और सारी रो हमने इसी तरह से कंप्लीट करनी है। ये देखिए इस तरह से सिलाई को डाला, फिर दो बार धागा घुमाया और फिर इस फंदे को उल्टा बना लिया। सारे फंदे हमने दो बार धागा घुमाते हुए उल्टे बनाने हैं। ये पूरी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। देखिए इस तरह से दो बार धागे को घुमाएंगे, फिर इसको उल्टा बना लेंगे। दो बार धागे को घुमाएंगे और फिर इसको उल्टा बना लेंगे। ये सारी रो आपको इसी तरह से ही कंप्लीट करनी पड़ेगी और लास्ट का फंदा आपको ऐसे ही उल्टा बना लेना है, जो लास्ट का हमारा एज स्टिच है। अब आ जाइए रो फाइव पर, right side से पांचवी रो सीधी तरफ से। तो देखिए लास्ट का ऐसे स्टिच हमने यहाँ पर ऐसे ही उल्टा बनाया है। बाकी सारे धागे हमने दो बार धागा घुमाते हुए उल्टे बनाए थे फोर्थ रो में। तो ये फिफ्थ रो है right side से। इसमें पहला फंदा देखिए जो एज स्टिच है उसको हमने सीधा उतार लिया।
अब हम यहाँ पर चार फंदे खोलेंगे। जो दो बार धागा घुमाया था उसमें चार फंदे खोलेंगे इस तरह से, वन टू थ्री फोर। अब इसमें हम केबल डालेंगे। केबल इसमें हम देखिए किस तरह से केबल डालेंगे। ये केबल हम डालेंगे राइट हैंड की तरफ को, ठीक है। सबसे पहली केबल हमारी डलेगी राइट हैंड की तरफ को। तो किस तरह से डालेंगे राइट हैंड की तरफ को, जब हम राइट हैंड की तरफ को केबल डालते हैं तो उसके लिए जो ये वाले आगे वाले फंदे होते हैं ये हमें पीछे ले जाने होते हैं पीछे की तरफ से। तो इसके लिए देखिए हम पीछे से सिलाई डालेंगे और इन दो फंदों को पकड़ेंगे। ये देखिए इस तरह से दो फंदों को पकड़ लिया। अब ये जो पीछे वाले फंदे हैं ये आगे की तरफ से आगे आते हैं। फिर हमारी जो केबल का मुंह है देखिए ये राइट हैंड की तरफ को होता है। ये हो गई राइट हैंड केबल, केबल, ठीक है। चार फंदों में जो पड़ती है। अब चारों को हम सीधा बना लेंगे। वन टू थ्री फोर, ये देखिए इस तरह से ये डाल ली केबल हमने। अब फिर से चार फंदे खोलेंगे, वन टू थ्री फोर, चार फंदे देखिए फिर से खोले। अब ये वाली केबल हम लेफ्ट हैंड की तरफ को डालेंगे। तो जब हम देखिए लेफ्ट हैंड की तरफ को केबल डालते हैं तो उसके लिए ये जो दो फंदे हैं ये आगे की तरफ से पीछे जाते हैं और ये फंदे आगे आते हैं। तो किस तरह से देखिए ये दो फंदे पहले आगे की तरफ से पकड़ेंगे, इनको पीछे ले जाएंगे और इन दो फंदों को आगे लाएंगे पीछे की तरफ से। फिर चारों फंदों को हम सीधा बना लेंगे। वन टू थ्री फोर, ये देखिए इस तरह से। अब देखिए एक फंदा छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। यही आठ फंदे हम रिपीट करते जाएंगे, यही केबल डालेंगे। चार फंदों में लेफ्ट राइट हैंड की तरफ की केबल डलेगी और चार फंदों में लेफ्ट हैंड की तरफ को केबल डलेगी। तो फिर से देख लीजिए, एक दो तीन चार, ये देखिए इस तरह से। अब हम इस केबल को राइट हैंड की तरफ को डालेंगे। तो राइट हैंड की तरफ को डालने के लिए जैसे मैंने आपको बताया ये दो फंदे हम पीछे ले जाएंगे और पीछे वाले फंदे हम आगे की तरफ से आगे लाएंगे। फिर इन चारों फंदों को सीधा बना लेंगे। वन टू थ्री फोर। अब केबल हम डालेंगे लेफ्ट हैंड की तरफ को, तो चार फंदे पहले खोले। अब ये दो फंदे आगे की तरफ से पकड़े और ये दो फंदे आगे ले आए पीछे की तरफ से। फिर चारों फंदों को सीधा बना लेंगे। वन टू थ्री और ये फोर। तो देखिए सारी रो आपको इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है, यही आठ फंदे आपको रिपीट करते जाना है।
तो अब देखिए रो फाइव में मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है, केवल हमारी यहाँ पर डल गई है, लास्ट का फंदा बचा है, इसको हम सीधा बना लेंगे। तो अब आ जाइए रो सिक्स पर रॉन्ग साइड से। तो छठी रो उल्टी तरफ से, इसको देखिए पहला फंदा उल्टा उतारा, बाकी सारी रो हम ये उल्टी बनाएंगे। इसको सिंपल हम उल्टा बना करके कंप्लीट करेंगे। अब आ जाइए रो सेवन पर राइट साइड से, सातवीं रो सीधी तरफ से। तो इसको पूरा हम सीधा बना करके कंप्लीट करेंगे, सारी रो सिंपल knit करेंगे। अब आ जाइए रो एट पर रॉन्ग साइड से, तो आठवीं रो उल्टी तरफ से। तो ये भी सेम देखिए, हम जैसे हमने फोर्थ रो बनाई वैसे ही हम इस रो को भी बनाएंगे। तो देख लीजिए क्या किया था, पहला फंदा उल्टा उतारा। अब आगे वाले जो जितने भी फंदे हैं लास्ट का एज स्टिच छोड़कर वो हमने सारे दो बार धागा घुमाते हुए उल्टे बनाने। इस तरह से देखिए सिलाई को डाला और दो बार धागे को घुमाया, फिर फंदे को उल्टा बना लिया। तो ये सारी रो हमने इसी तरह से कंप्लीट करनी है। दो बार धागा घुमाते हुए आपने सारे फंदे उल्टे बनाने हैं। लास्ट का जो फंदा है वो आपने ऐसे ही उल्टा बना लेना है। अब आ जाइए रो नाइन पर राइट साइड से नौवीं रो सीधी तरफ से। तो इसको भी ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा देखिए इसमें सीधा उतार लिया। अब देखिए जो पहली हमने देखिए यहाँ पर रो फाइव में केबल डाली थी, वो डाली थी हमने राइट हैंड की तरफ को पहली। अब हम चार फंदे पहले खोलेंगे, वन टू थ्री फोर। अब जो पहली केबल हमारी डलेगी वो लेफ्ट हैंड की तरफ को डलेगी। तो लेफ्ट हैंड की तरफ को जैसे मैंने आपको बताया, ये दो फंदे हम आगे की तरफ से यूं पीछे ले जाएंगे और इनको पीछे की तरफ से आगे लाएंगे। फिर चारों फंदों को हमने सीधा बना लेना है, टू थ्री फोर। अब देखिए इस तरह से। अब फिर से चार फंदे खोलेंगे, वन टू थ्री फोर। अब ये केबल हम राइट हैंड की तरफ को डालेंगे। तो राइट हैंड की तरफ को डालने के लिए ये दो फंदे देखिए पीछे की तरफ से यूं पकड़ेंगे और ये दो फंदे पीछे वाले आगे की तरफ से आगे लाएंगे। फिर चारों फंदों को सीधा बना लेंगे, वन टू थ्री फोर। बस आपको इस डिजाइन में ये केबल डालनी ही आनी चाहिए, ठीक है। अब ये एक फंदा छोड़कर यही आठ फंदे आपको रिपीट करते जाना है। फिर से देख लीजिए, चार फंदे खोलेंगे, टू थ्री फोर। अब इसमें सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड की तरफ को केबल डालेंगे, ये इस तरह से देखिए फंदे बदले, फिर चारों को सीधा बना लेंगे, टू थ्री फोर। और फिर से चार फंदे खोलेंगे, टू थ्री फोर। अब इसमें हम राइट हैंड की तरफ को केबल डालेंगे, तो इसमें देखिए दो फंदे पीछे की तरफ से पीछे ले गए और दो फंदे आगे की तरफ से आगे लाए।
अब इन चारों को हमने सीधा बना लेना है। तो यही देखिए आपको पूरी रो में रिपीट करते जाना है। इसी तरह से यही आठ फंदे आपको इसी तरह से बदलते केवल केवल डालते जाना है। तो इसी तरह से आप ये रो पूरी कंप्लीट कर लीजिए। लास्ट का फंदा आपने ऐसे ही सीधा बना लेना। अब बजे ये रो टेन पर रॉन्ग साइड से दसवीं रो उल्टी तरफ़ से। तो इस रो को पूरा हम उल्टा बना करके कंप्लीट करेंगे। इस सिंपल सारे फंदे उल्टे बनाएँगे। तो अब देखिए रो टेन तक बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन यहाँ पर ओवर हो जाता है। डिज़ाइन बहुत ही प्रिटी बनता है। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल बन रहा है डिज़ाइन। आपने यही टेन रोज बनाते जाना है और एक ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन क्रिएट करते जाना है। सो, कैसा लगा प्लीज़ ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।